Hello student, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग next lecture pharmaceutical dosage form में, जहां हम लोग पढ़ने वाले हैं nasal preparation. नेजल मतलब नाक, नाक के अंदर पड़ने वाली दवाइयों के बारे में, सीधी सी बात है, ठीक है ना। तो यहां पर हम लोग सब लोग इस दवा से वाकिफ हैं, सभी ने कभी ना कभी नाक में दवा डाली है, ठीक है। तो nasal preparation क्या है, आओ देखें फटाफट। तो क्या कह रहा है, nasal preparation are liquid, semi solid. ये लिक्विड भी हो सकता है, लिक्विड ड्रॉप नाक में सब डालते हैं, सेमी सॉलिड भी हो सकता है और सॉलिड प्रिपरेशंस भी हो सकती हैं, ठीक है ना। तीनों प्रकार की हो सकती हैं, ध्यान रखेंगे, लिक्विड, सेमी सॉलिड और सॉलिड, नाक में पड़ने के लिए तीनों हो सकती हैं, ठीक है ना। यहां ड्रॉप से कंफ्यूज मत कर जाना। इंटेंटेड जो इस प्रकार बनाई जाती हैं for administration to the nasal cavity, नाक की जो छिद्र है, छेद है, उनमें डालने के लिए, टू ऑब्टेन अ सिस्टेमिक और लोकल इफेक्ट। इफेक्ट दोनों प्रकार के आएंगे। जब हम नाक में दवा डाल देंगे तो हो सकता है सिस्टेमिक, वो दवा नाक में जो ब्लड कैपिलरीज हैं सेल्स को क्रॉस करके ब्लड कैपिलरी में चला जाए, ब्लड कैपिलरी से ब्लड में आ जाए तो सिस्टेमिक हो जाएगा। या हो सकता है लोकल इफेक्ट कि नाक नाक का नाक में ही रहे, ब्लड में ना जाए। दोनों तरीके से इफेक्ट शो कर सकता है। They contain one और मोर एक्टिव सब्सटेंस, ऑब्वियसली बात है जो मेन इफेक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट होगा वो एक भी हो सकते हैं, एक से ज्यादा भी हो सकते हैं। Nasal preparation as far as possible non irritating and do not adversely affect the functions of the nasal mucosa and its cilia. जो nasal preparation होती है जहां तक संभव है वो नाक में जाके किसी प्रकार का इरिटेशन क्रिएट नहीं करती है। इरिटेशन मतलब समझते हो ना, जलन वगैरह नहीं करेगी। और जहां तक है वो जो नाक के अंदर का म्यूकोसा है, do not adversely affect, थोड़ा बहुत असर कर सकती है, एडवर्सली बहुत बुरी तरीके से नाक के अंदर पाए जाने वाले म्यूकस, म्यूकस मेम्ब्रेन होते हैं, गीले गीली सी रहती है हमेशा, और नाक के अंदर पाए जाने वाले सीलिया, जो सेल्स के सीलियास होते हैं, उनको कोई भी इफेक्ट नहीं करेगी, ठीक है। फिर क्या कह रहा है, एक्वस, एक्वस मतलब पानी type, aqueous nasal preparation are usually isotonic. Isotonic मतलब समझते हो, ऑस्मोटिक प्रेशर है ना, जो सेल का कंसंट्रेशन होगा नाक के अंदर वाले, वही ड्रॉप का कंसंट्रेशन होगा, दोनों का कंसंट्रेशन सेम होता है तो हम लोग क्या बोलते हैं, isotonic. And may contain excipients. Excipients क्या होते हैं, वो सारी चीजें दो एक दवा को बनाने में हेल्पफुल होती है, एक्टिव इंग्रेडिएंट के अलावा, एपीआई के अलावा, ठीक है। For example to adjust the viscosity of the preparation, to adjust और स्टेबलाइज द पीएच, ठीक है ना। तो एक्सिपिएंट क्या क्या हो सकते हैं, विस्कोसिटी हमें सेट करनी है उसके लिए कुछ डाल सकते हैं, विस्कोसिटी को सेट करने के लिए। एडजस्ट और स्टेबलाइज द पीएच, नाक का जो पीएच है हमें दवा का पीएच वही रखना है तो उसके लिए हम बफर वगैरह इस्तेमाल कर सकते हैं। To increase the solubility of the active substance, हम कोई चीज ऐसी यूज कर सकते हैं जो ड्रॉप उसके अंदर जो एक्टिव सब्सटेंस है उसको डिसॉल्व होने में हेल्प करेगी। और टू स्टेबलाइज द प्रिपरेशन, या हम उसके अंदर कोई ऐसा एक्सिपिएंट यूज कर सकते हैं जो प्रिपरेशन को स्टेबलाइज करेगा। बेसिक सी बातें बेटा, प्रिपरेशन कोई बनाएंगे, टैबलेट कैप्सूल कुछ भी करते चले आ रहे हैं तो उसके अंदर हम लोग क्या यूज करते हैं, एक्सिपिएंट, वैसे ही यहाँ इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ऊपर की बातें थोड़ी सी इंपॉर्टेंट थी।
Nasal preparation are supplied in multi dose और single dose container. Multi dose और सिंगल डोज कंटेनर हो सकता है एक बार में इस्तेमाल कर ली जाए या कई बार में इस्तेमाल करेंगे तो मल्टी डोज आ जाएगा। Provided if necessary with a suitable administration devices, ये लाइन इसी के आगे है, ठीक है। अगर जरूरत है तो एडमिनिस्ट्रेशन डिवाइसेस, यानी कि डिवाइस होता है उसके अंदर मीटर डोज होते हैं कि एक बार में उतनी पंप करेंगे तो उतनी दवा जाएगी, ठीक है ना। Which may be design to avoid the introduction of contaminants, वो इस प्रकार से बनाई जाती है जिससे कि कंटेमिनेंट्स, उसके अंदर किसी प्रकार का कंटेमिनेशन ना हो। बेसिक बातें बेटा अगर दिमाग में है तो ये कुछ लाइनें ऐसी है सब में लिख सकते हैं। खैर यहाँ कंटेनर की बात आ रही है खास तरीके की, ठीक है। Several categories of nasal preparation, कई तरह की कैटेगरी है जैसे कि ड्रॉप्स और स्प्रे, नाक के स्प्रे आते हैं, नाक के पाउडर भी आते हैं, सेमी सॉलिड नेसल प्रिपरेशन भी आती हैं, नेसल वॉशेस आते हैं, पानी करके, अ, सलाइन होती है वो ऐसे नाक में डालते हैं तो नाक को साफ करके करके फिर निकाल दी जाती है, ठीक है। नेजल स्टिक, स्टिक टाइप की रहेगी, ऐसे नाक में डाल देंगे, खेल खत्म, ठीक है। बात समझ में आ रही है? तो ये तीन चार कैटेगरी है। अब भी कह रहा है कि nasal preparation are product applied in nose to treat conditions of the nose और नेजल सिम्टम्स। ऑब्वियसली बात है, नेजल प्रिपरेशंस क्या है? एक तरह का प्र-, आ, प्रोडक्ट है जिसको हम अप्लाई करते हैं नाक में, जिससे कि वो क्या करेगा, नाक में जाके ठीक कर देगा, नाक के अंदर होने वाले सिम्टम्स, दर्द है, फुंसी है, फोड़ा है, इन्फेक्शन है, उसको ठीक करेगा। They include medicine such as nasal steroid, इसके अंदर मेडिसिन होती है, स्टीरॉइड्स हो सकते हैं, लुब्रिकेंट्स हो सकते हैं, नाक जब बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है, एंटी हिस्टामाइंस हो सकते हैं जब खुजली बहुत ज़्यादा होती है, डीकंजेस्टेंट हो जाता है नाक जब जकड़ जाती है, और एंटी इन्फेक्टिव हो सकते हैं अगर इन्फेक्शन होगा तो। Use to treat hay fever, ठीक है ना, इसके अंदर ऐसे चीज़ें हो सकती हैं जो हे फीवर को ठीक करने के लिए इस्तेमाल होती हैं, ठीक है, और कंजेशन एंड इन्फेक्शन, तो वो सारी चीज़ें हैं। तो नाक, सीधी सी बात यह है कि नाक की जो दवाएँ होंगी, ड्रॉप होंगी, वो बेसिकली किस किस काम में आती हैं, तो बेसिकली किस किस काम में आती हैं, कोई स्टेरॉयड हो सकता है, लुब्रिकेंट हो सकता है उसके अंदर, ठीक है, एंटी हिस्टामाइन हो सकते हैं जो कि खुजली को रोकते हैं, डिकंजेशन जो कि जकड़न को रोकते हैं, ठीक है। अब यूज ऑफ नेजल प्रिपरेशन, ये जो यहाँ पे लाइन पॉइंट बने हुए हैं ये, ये सारे अब यूज में आ रहे हैं। क्या यूज में आ रहे हैं? डीकंजेस्टेंट, नाक की जकड़न को खोलने के लिए, सॉल्ट वाटर सॉल्यूशन और सेलाइन नेजल स्प्रे, ठीक है ना, नाक में जब म्यूकस गाढ़ा गाढ़ा होता है तो इसका इस्तेमाल करते हैं। एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटीबायोटिक, फटाफट देख लें। डीकंजेस्टेंट सबसे ज्यादा ये इस्तेमाल होता है, decongestant, decongestant to relieve blocked nose, नाक जो बंद हो गई है, जकड़ गई है, उसको खोलने के लिए हम लोग डीकंजेस्टेंट का इस्तेमाल करते हैं by narrowing blood vessels. Blood vessel यहाँ पे क्या होती है, जैसे इसको डालते हैं तो ब्लड वेसल जो श्रिंक कर जाती हैं, नैरो हो जाएँगी, पतली हो जाएँगी इन द लाइनिंग, क्योंकि ब्लड वेसल जब फूल जाती हैं तो नाक ब्लॉक हो जाती है, पतली हो जाएँगी तो नाक का फिर द्वार पूरा खुल जाएगा। अब मान लो ब्लड वेसल ऐसी है, फूल के ऐसी हो गई हैं, तो पूरे दरवाजे यहाँ के बंद हो जाएँगे, ठीक है।
Blood vessels in the lining of nose, nose की लाइनिंग, लाइनिंग मतलब जो यहाँ पे जब मान लो नोज के अंदर की परत है तो इसकी परत पे जो वेसल्स पाई जाती है वो फूल जाती है, तो ये फूल जाता है इस तरीके से, तो नाक बंद हो जाती है, ठीक है। विच श्रिंक स्वेलन टिश्यूज, जो यहाँ के टिश्यूज भी स्वेल कर गए उनको भी श्रिंक कर देगी, सिकोड़ देती है। Don't use for more than 3 days और कोल्ड सिम्टम्स कुड गेट वर्स, है ना। जब भी डॉक्टर कहता है इसको 1 या 2 दिन से ज्यादा इस्तेमाल नहीं करना है, ठीक है, लगातार इस्तेमाल नहीं कर सकते इसका, वरना दिक्कत ज्यादा बढ़ जाएगी। सॉल्ट वाटर सोल्यूशन और saline nasal spray, loosen up mucus, don't contain any medications. ये केवल क्या होता है, म्यूकस को पतला करने के लिए होता है, इसके अंदर किसी प्रकार की दवाई नहीं होती है। एंटी इंफ्लामेटरी यानी कि इंफ्लामेशन को कम करने के लिए, to relieve allergy symptoms. Anti inflammation, inflammation हो जाता है तो नाक में क्या रेडनेस हो जाती है एकदम से, स्वेलन आ सकती है, ठीक है। Help to clear a stuffed up nose, इस इन्फ्लामेशन की वजह से, स्वेलन की वजह से क्या होगा, नाक पूरी भर जाती है, ठीक है, तो उसको क्लियर करने में हेल्प करती है। That comes from sinus infection, example steroid nasal spray. खास करके साइनस इन्फेक्शन की वजह से जो नाक में जकड़न है, इन्फ्लेमेशन आ गई है, उसको ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल होता है। फिर एंटीबायोटिक्स टू ट्रीट नेजल और अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, यहाँ गले की तरफ अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन कोई इन्फेक्शन है या नाक में कोई इन्फेक्शन है, तो ऐसे nasal preparation का इस्तेमाल किया जाता है जिनके अंदर क्या होती है, एंटीबायोटिक्स होते हैं, ठीक है। तो nasal preparation का यूज क्या हो गया, 4 तरीके से हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। क्लियर है? चलें आगे, आगे आते हैं। एडवांटेज क्या है इसका? एडवांटेज ये है रैपिड लोकल थेरेपेटिक इफेक्ट। हम दवा खाएँगे, पेट में जाएगा, घुलेगा, तब नाक पे जाके असर करेगा, तो बहुत लेट हो जाएगा। तो हमें तुरंत रैपिड लोकल थेरेपेटिक इफेक्ट मिल जाता है। Rapid absorption into the blood stream, यहाँ से तुरंत ब्लड में जाके, आ, है ना, ब्लड कैपिलरीज होती हैं, तुरंत ब्लड कैपिलरीज में जाके ब्लड में डिजॉल्व हो जाएगी जाकर के, और ब्लड से फिर पूरी बॉडी में मूव कर जाएगी, ठीक है। बात समझ में आई? Okay. Rapid attainment of the therapeutically relevant concentration to the blood stream. कोई दवा खाते हैं तो पहले टूटती है, फिर ब्लड में जाएगी, धीरे धीरे कंसंट्रेशन जाएगा। ये जब नाक में डालते हैं तुरंत ब्लड कैपिलरी से होती हुई ब्लड में जाती है और बहुत जल्दी जो थेरेपेटिक कंसंट्रेशन हम ब्लड में चाहते हैं वो हमको बहुत जल्दी अचीव हो जाता है। Rapid onset of pharmacological activity, बहुत जल्दी नाक में डाल देंगे तो बहुत जल्दी असर शुरू हो जाता है उसका। इफेक्टिव एट लोअर डोज, बहुत थोड़ी डोज में दवा खाते हैं तो चार सौ एम जी, पाँच सौ एम जी खानी पड़ती है, ये थोड़ी सी डोज में काम कर जाता है। कन्वीनियंट नॉन इन्वेसिवनेस, काफी आसान है, नॉन इन्वेसिवनेस, किसी प्रकार का दर्द वगैरह नहीं होता है। नीडल फ्री डिलीवरी है, किसी तरह की सुई नहीं चुभाई जाती है। ईज ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन बड़ा आसान है, नाक खोलो और ड्रॉप डाल दो, तो ईज ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है। Acceptable to patient ensure compliance, patient ensure मतलब ये एक्सेप्टेबल है, patient ensure complex, compliance, compliance पता है ना, पेशेंट के लिए, मतलब पेशेंट भी इसको एक्सेप्ट कर लेता है, अरे नाक का ड्रॉप है हम कहीं डाल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, हम तो खुद ही डाल लेंगे, तो उसके लिए भी काफी ज्यादा कॉम्प्लियंस है, आसान है।
No first pass metabolism, first pass metabolism अब मत बोलना कि नहीं पता है, ठीक है, फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म नहीं होता है तो इसका इफेक्ट ज्यादा आएगा। Relatively low side effect, side effect भी काफी कम होते हैं। Acceptable safety and stability, chemical microbial, ठीक है ना, काफी हद तक जो इसकी सेफ्टी और जो स्टेबिलिटी है वो एक्सेप्टेबल है, मतलब काफी अच्छी है। क्लियर है बातें? चलो आगे देखते हैं हम लोग डिसएडवांटेज। तो डिसएडवांटेज क्या है इसके? Nasal route of drug administration is not suitable for drug that are irritating. अगर कोई ड्रग इरिटेटिंग है तो हम उसका नेजल preparation नहीं बना सकते, सिंपल सी बात है, ठीक है। वो क्या करेगा, injurious to the nasal mucosa, या कोई ऐसी ड्रग है जो नाक में डालने से क्या है, नाक की म्यूकोसा को हर्ट कर सकती है, नुकसान पहुंचा सकती है, तो ऐसी, आ, ऐसी दवा या ऐसे एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट को लेकर के हम लोग अपनी मेडिसिन यानी कि nasal preparation नहीं बना सकते हैं। बात समझ में आ रही है ये? Okay, now the active ingredient must have a molecular weight less than 1 kilo dalton to be absorbed. अगर <coughs> इसका जो वेट है इससे ज्यादा है तो ये नाक के सेल्स के द्वारा अंदर एब्जॉर्ब ही नहीं होगा। Nasal drug administration is limited however to every small volume and thus only applicable to potent drug with high water solubility. अब है क्या, नाक में ड्रॉप क्या करते हो, ड्रॉप डालते हो ना कि ऐसे लेके पानी की तरह डाल लेते हो नाक के अंदर, ड्रॉप डालते हो, ठीक है ना। तो वही कह रहा है, हम लोग जब ड्रॉप डालते हैं काफी स्मॉल वॉल्यूम होती है, 25 से 200 माइक्रोलीटर। अब इतनी छोटी वॉल्यूम में दवा ऐसी होनी चाहिए जो बहुत ज्यादा पावरफुल हो, पावरफुल होने के साथ साथ वो दवा पानी में हाईली सॉल्युबल भी हो, तब कहीं जाकर के उतने से सॉल्यूशन के अंदर वो दवा नाक में जाएगी और बॉडी के अंदर जाकर के अपना इफेक्ट दिखा पाएगी। तो वही कह रहा है nasal drug administration is limited, limited है क्यों, हाउएवर हालांकि to very small volumes and thus limited और बहुत छोटे छोटे वॉल्यूम में दिया जाता है। तो होता क्या, thus only applicable to potent drug, जो पोटेंट बहुत ही पावरफुल ड्रग्स हैं उनके लिए एप्लीकेबल है with high water solubility. Soluble होंगे तभी तो नाक में जाएंगे, मतलब अपने सॉल्वेंट में घुल जाएंगे और तभी उनका सॉल्यूशन बनेगा तो नाक में जाएंगे। Disease condition of the nose में रिजल्ट इन इंपेयर्ड एब्जॉर्प्शन। अब अगर नाक में कोई इन्फेक्शन है, डिजीज है, तो नाक में जब दवा डालेंगे तो एब्जॉर्प्शन जो है उसका इंपेयर्ड, मतलब इंपेयर्ड मतलब प्रॉपर नहीं होगा। Dose is limited due to relatively small area available for absorption. Dose limited है, नाक का एरिया बहुत छोटा होता है, पेट तो है ना, इंटेस्टाइन वगैरह काफी बड़ा एरिया होता है उसका, तो इसलिए डोज क्या है हमारे पास लिमिटेड है। Compound that reach the nasal epithelium rarely achieve prolonged contact time with the cell surface due to presence of the Mucus that cover the mucosa. अब कह रहा है जो दवा कंपाउंड ना, नाक के एपिथेलियम सबसे अंदर की लेयर पे जाकर टच करता है, रेयरली अचीव प्रोलॉन्ग कॉन्टैक्ट, वो बहुत ही रेयर ऐसा है कि बहुत लंबे समय तक टच में रहे। क्यों? म्यूकस भी आ रहा लगातार। भाई यहाँ मान लो दवा टच होगी, नीचे से क्या निकला? म्यूकस, उसने इसको बाहर निकाल दिया, हमने नाक छिनकी छी, ठीक है, तो ये दवा बाहर आ जाएगी। बात समझ में आ रही है? तो कह रहा है compound that reach the nasal epithelium, जो नेजल एपिथेलियम तक कंपाउंड पहुँच जाता है, ठीक है, रेयरली अचीव प्रोलॉन्ग कॉन्टैक्ट, वो बहुत ही मुश्किल है कि बहुत लंबे समय तक कॉन्टैक्ट को कॉन्टैक्ट में रहे, ठीक है, with the cell surface due to the presence of mucus that cover the mucosa. Mucus की वजह से बहुत लंबे समय तक टच में नहीं रहती है। Which is constantly propelled, propelled मतलब धक्का मार रही है बाय द सीलिया, नाक के सेल के सीलिया होते हैं ना, सीलिया पता ना, इस तरह के छोटे छोटे वो होते हैं टाइप के स्ट्रक्चर, वो ऐसे ऐसे नाक के अंदर धक्का मारे, चल बाहर निकल, चल बाहर निकल, ठीक है, by the cilia of epithelial cell. तो वो सीलिया म्यूकस को धक्का मार रहे हैं, म्यूकस धक्का लग रहा है तो इसको भी धक्का लग रहा है और ये बाहर आ रहा है। The nasal route of delivery is not applicable to all drug. जो नेजल रूट है वो हर तरह के ड्रग के लिए एप्लीकेबल नहीं है। Absorption of polar drugs and some macromolecules, बेटा पोलर नॉन पोलर ड्रग्स हम लोग इसकी बात कर चुके हैं, कहां पर? फार्माकोलॉजी जब हमने पढ़ी थी, आ, नहीं आ, अच्छा वेट, पोलर ड्रग्स क्या होते हैं? जो पानी के अंदर डिजोल्व हो जाते हैं। फार्माकोलॉजी तो, तो अच्छा ये फर्स्ट ईयर है, मैं दिमाग से उतर गया। पोलर ड्रग्स क्या होते हैं? जो पानी में इजिली डिजोल्व हो जाते हैं, ठीक है ना। And some macromolecules are insufficient due to poor membrane permeability. तो absorption of poor, uh, polar drugs and some macromolecules are insufficient. जो इवन जो ड्रग्स पानी में घुल जाते हैं और जो मैक्रोमोलिक्यूल है वो इनसफिशिएंट है due to poor membrane permeability, ठीक है। ये बात एक पढ़ोगे जाकर के, हमारे पास क्या होती है, जो सेल की मेम्ब्रेन होती है वो फॉस्फोलिपिड बायलेयर होती है। कैसी होती है? फॉस्फोलिपिड। अब ये बात है कुछ बच्चों को समझ में नहीं आ रही होंगी कि ये क्या पढ़ा दिया सर आपने। सेल्स की ले, लेयर होती है, सेल की डबल मेम्ब्रेन होती है, तो जो इसका बीच वाला पार्ट होता है ना ये लिपिड होता है, ठीक है ना। तो कोई भी पोलर ड्रग या वाटर सॉल्युबल ड्रग को इस लिपिड से क्रॉस करके जाने में दिक्कत होती है, पढ़ोगे सेकेंड ईयर में, ठीक है। तो और कुछ मैक्रोमोलिक्यूल वो पार नहीं कर पाते उन, इसीलिए उनकी क्या है, पुअर मेम्ब्रेन परमेबिलिटी है, rapid clearance and enzymatic degradation into the nasal cavity. तो वो जल्दी से क्या होंगे, छिनक देंगे नाक को, छी कर देंगे तो बाहर आ जाएगा, या कुछ एंजाइम्स वहां मौजूद है तो उसको वो खराब कर देते। तो ये बता रखा है कुछ ड्रग के साथ ऐसी कंडीशन भी होती है। तो क्या क्या डिसएडवांटेज है, तो यहां पर चार पांच छह सात जो पॉइंट आप याद रख पाए उसको याद रखेंगे। नेक्स्ट आते हैं नेजल डोजेस फॉर्म। नेजल की डोजेस फॉर्म क्या क्या है, किस किस रूप में अवेलेबल है। डोजेस फॉर्म तो हम वैसे ही पढ़ रहे हैं, तो तुम कहोगे सर है तो लिक्विड ही, लिक्विड नहीं बेटा, आप सुनो। सोल्यूशन, सोल्यूशन मतलब समझते हो ना, सोल्यूशन क्या होता है? Solute completely dissolve in solvent, solute Completely dissolve in solvent, है ना, ये तो बात पता ही है। तो एक हमको सॉल्यूशन के रूप में मिलता है। सॉल्यूशन में दो चीजें आ जाती हैं, नेजल ड्रॉप और नेजल स्प्रे। तो solution prepared for nasal preparation either as drop और स्प्रे। सॉल्यूशन में दोनों रूप आ जाते हैं, सॉल्यूशन में नेजल ड्रॉप भी आ जाएगा, सॉल्यूशन में नेजल स्प्रे भी आ जाएगा। तो चीज एक ही है, ड्रॉप में ड्रॉपर के हाथ में ड्रॉप डालते हैं, स्प्रे में क्या होता है, बोतल का कुछ इस प्रकार बनाते हैं, दबाएँगे तो अंदर से स्प्रे निकलेगा। Prefer nasal spray over nasal drop because, हम लोग क्या प्रीफर करते हैं, स्प्रे को प्रीफर करते हैं ड्रॉप के बजाय। क्यों? Drops are more likely to drain into the back of the mouth. जो ड्रॉप होता है ना, जब नाक में पड़ता, कभी डाला हो अगर ड्रॉप पड़ता तो सीधा नाक से निकल के गले में आया था, कड़वा कड़वा सा लगता है, क्या आ गया, हुआ है? अरे बोलो, कमेंट करो, हुआ है ऐसा, गले में कड़वा कड़वा लगता है। अब स्प्रे होगा तो जैसे मैंने, मैंने स्प्रे किया, ज्यादातर नाक के स्प्रे ऐसे किए जाते हैं, तो स्प्रे करने से वो नाक की लेयर पे जाके पूरे में फैल के लग जाते हैं, अपना काम चालू कर देते हैं। स्प्रे में फायदा हो गया, वो गले में ना जा करके नाक में ही फैला, ड्रॉप गले में चला जाता है, नाक को असर नहीं कर पाता है। बात समझ में आ रही है? छोटी छोटी चीजें सब जानते हो, वही साइंस है, वही पढ़ रहे हैं हम लोग। <laughs> आ जाओ, ठीक है। Drops are more likely to drain, drain मतलब रिस्कर चला जाता है back into the, uh, mouth and throat and be swallowed, और फिर हम उसे निगल लेते हैं, बेकार हो गया वो। If the drug is sufficiently volatile it can be administered as a nasal inhaler. अगर वो वोलेटाइल है बहुत ज्यादा तो हम इनहेलर का इस्तेमाल करते हैं। इनहेलर तो सबने ही लिया होगा ना, तो जो दवाएँ वोलेटाइल होती हैं तो इनहेलर की तरह इस्तेमाल लेते हैं, भाप बन के वो कहाँ चली जाती है, नाक के परतों पे जाके चिपक जाती है। ओके, तो नेजल ड्रॉप की बात करें, most simple and convenient for nasal delivery, सबसे सिंपल है और सबसे आसान है, मोस्ट सिंपल और सबसे आसान है। Main disadvantage lack of dose precision, यहाँ पे डोज का प्रिसीजन नहीं होगा, हम ड्रॉप लेते हैं ना कई बार, एक बूंद डाल दी, पता लगे दो बूंद पड़ गई। Commonly for symptoms such as nasal congestion, allergy and cold, specially इनके लिए इसका इस्तेमाल होता है, जकड़न के लिए, एलर्जी के लिए और कोल्ड, नाक जुकाम हो गया जो। एफेड्रिन 0.5% नेजल ड्रॉप। बेटा एक चीज मैं हमेशा बोलूंगा, कोशिश करें, ठीक है ना, एग्जाम में डेफिनेशंस के साथ साथ एग्जाम्पल देने की। जब भी आपको देते तो एक एग्जाम्पल पक्का देने की कोशिश करें। The use of oily nasal drop should be avoided because of the possible damage to the cilia of the nasal mucosa. ठीक है, oily nasal drops, one marks question बन सकता है बेटा कि ऑयली नेजल ड्रॉप्स का इस्तेमाल क्यों नहीं होता है, क्योंकि वो नाक की सीलिया को जाके डैमेज कर सकता है। और ये ड्रॉप तो सबने देखा होगा, नेजिवियन, है ना, नेजल ड्रॉप बच्चों के लिए भी आता है, बड़ों के लिए भी आता है। ऑक्सीमेटाजोलिन, बेटा इसका सॉल्ट भी याद कर लेना, ठीक है ना। ओके, नाउ आगे आते हैं।
Nasal spray, instilling, instilling मतलब डालना, गिराना। अ फाइन मिस्ट, मिस्ट मतलब होता है, मिस्ट क्या होता है, जैसे डियो डालते हो झरना जैसा निकलता है, तो उसी को मिस्ट बोलते हैं। क्लियर है? जैसे डियो छिड़कते हो ना डियो, तो फाइन मिस्ट एकदम महीन, इनटू द नॉस्ट्रिल, नॉस्ट्रिल मतलब नाक के नथुने छेद हैं, by the action of hand operated pump mechanism, ठीक है ना। देखा होगा तुम लोगों ने, नेजिवियन का स्प्रे भी आता है। हम लोग सिंपली इसको क्या करते हैं, ऐसे लिया और नाक के सामने रख के ऐसे नाक के अंदर हल्का सा रख के ऐसे दबा देते हैं, तो स्प्रे, स्प्रे की तरह निकल के वो पूरी नाक में ऐसे फैल के लग जाता है। सप्लाइड इन कंटेनर्स, कंटेनर में सप्लाई किया जाता है इसका, विद एटोमाइजिंग डिवाइसेस, एटोमाइजिंग मतलब ठीक है, और इन प्रेशराइज्ड कंटेनर, एटोमाइजिंग मतलब कि जिससे हम दबाएँगे तो वो प्रेशर बन के बाहर निकलेगा और भाप में, भाप मतलब ड्रॉप्स, भाप नहीं, किसमें, एटोमाइजिंग डिवाइसेस मतलब ऐसे डिवाइस जो उसको फाइन मिस्ट में कन्वर्ट कर सकेंगे, जो इसको फाइन मिस्ट यानी कि एक बौछार जैसे उसमें कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है। Fitted with a suitable adapter and with a without metering dose valve, इसके अंदर एडेप्टर हो सकता है, ठीक है ना, जिससे कि कंट्रोल किया जाएगा, और विद और विदाउट मीटरिंग डोज, मीटर डोज भी होता है कि एक बार में हमने पंप किया तो उतनी ही दवा, एक एम एल या दो एम एल, ठीक है, प्रेस किया तो एक बार में एक एम एल या दो एम एल उतनी ही दवा नाक में जाएगी, उससे ज्यादा नहीं जाएगी। तो कई बार मीटरिंग डोज भी लगे होते हैं, देखेंगे अभी उसका डायग्राम भी देखेंगे। एग्जाम्पल है राइनोकॉट नेजल स्प्रे, बीका, बिकोस, बिकोनेस, बिकोनेस नेजल स्प्रे, क्लियर है। और ये देखो इसका डायग्राम दिया, इसको लिखा भी नहीं है, नेजिवे नेजल स्प्रे, ठीक है। स्प्रे सिंपल है, कुछ नहीं है। नेक्स्ट नेजल सस्पेंशन, ऊपर सोल्यूशन था, ये सस्पेंशन है। यहां पर हमें क्या करना पड़ेगा, ऑब्वियसली बात है, इसको थोड़ा सा हिलाना पड़ेगा, सस्पेंशन है। Liquid preparation containing insoluble material, suspension के अंदर क्या रहता है, इनसॉल्युबल मटेरियल पढ़ चुके हैं हम लोग पहले, सस्पेंशन क्या होता है, ठीक है ना। For nasal administration primary as drop, हिला लेते हैं अच्छे से, फिर निकाल करके ड्रॉप फिर डालते हैं, सिंपल सी कहानी है, सस्पेंशन सब जानते हैं। नेजल जेल भी आते हैं। Semi solid preparation preferred for nasal application and can be either local और सिस्टमिक इफेक्ट। जेल होता है, नाक में लेके जेल भर देते हैं, एक एक करके डालते हैं, दोनों में नहीं डाल देना कि दोनों डालो नाक सांस ही ना मिले फिर, ठीक है, ओके। सलाइन नेजल जेल, ठीक है, क्या क्या कर रहा है, सूदेस, मॉइस्चराइज कर रहा है, रिलीफ ड्राइनेस और इरिटेटेड म्यूकोसा, क्लियर है। पाउडर की बात करें तो पाउडर भी आते हैं, मोस्टली यूज फॉर इनहेलर, है ना, इनहेलर्स के पाउडर आते हैं, मशीन होती है उस पर हम डाल देते हैं पाउडर और फिर पंप लेकर के डालते हैं तो नाक में पाउडर का पूरा बौछार लगती है और वो पाउडर के छोटे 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 कण पूरी नाक में जाकर के लग जाएँगे। तो बेटा देख लो, हर प्रकार का नेजल प्रिपरेशन अवेलेबल है।
Now component of nasal preparation सबको पता है, सबके अंदर क्या क्या होगा। एक विस्कोसिटी इंक्रीजिंग एजेंट या विस्कोसिटी मॉडिफायर होगा, ठीक है। इंक्रीज नेजल रेजिस्टेंस टाइम, अब थोड़ा गाढ़ा कर देंगे तो थोड़ी देर ज्यादा देर तक नाक में रहेगा, ये इसका पर्पस है। Once delivered on the nasal mucosa, मतलब ये क्या है, increase nasal resistance time, nasal का रेजिस्टेंस टाइम मतलब जो नाक है उसको जल्दी से जो सीलिया ना धक्का मार रही है, चल बाहर निकल, चल बाहर निकल, ठीक है, क्योंकि ये तो फॉरेन पार्टिकल है ना हमारे लिए, इसलिए कहा जाता है ड्रॉप डाल के लेटे रहो थोड़ी देर, तो वो थोड़े लंबे समय तक म्यूकोसा के साथ चिपक के नाक में अपना काम करता है। डिले म्यूकोसिलियरी क्लियरेंस, डिले कर रहा है म्यूकोसिलियरी, जो म्यूकस और सिलियरी जो सीलिया है धक्का दे रहे हैं क्लियरेंस, उसको डिले कर देगा, लंबा कर देगा। Which act to remove foreign bodies from the nasal mucosa as quickly as possible, ठीक है ना। जो म्यूकोसिलियरी क्लियरेंस मतलब क्या होता है, जो म्यूकोसिलियरी म्यूकस जो सीलिया है ये क्या करता है, act to remove foreign bodies, जो भी बाहर की कोई चीज है उसको नाक से nasal mucosa as quickly as possible, जितना जल्दी हो वहाँ से धक्का मार मार के उसे बाहर निकालने की कोशिश करते हैं, तो वो उसको डिले कर देगा। Example methyl cellulose, hydroxy propyl methyl cellulose, carbomer, ये इसके एग्जाम्पल हैं विस्कोसिटी इंक्रीज करने वाले। पेनिट्रेशन और एब्जॉर्प्शन एनहांसर, सिंपल बेटा, पेनिट्रेशन जो पेनिट्रेट करने में हेल्प करेंगे, ठीक है ना। To increase the penetration of drug through the nasal mucosa, ताकि म्यूकोसा से अंदर घुस के वो अंदर तक सेल को क्रॉस करते हुए अंदर तक चले जाए। Should not damage और permanently change the epithelial cells, ये ऐसे होने चाहिए कि एपिथेलियल सेल्स को डैमेज भी ना करें और किसी प्रकार का नुकसान भी ना करें, इस प्रकार होना चाहिए इनको। Example solvents, cosolvents, ionic and some non ionic surfactant, selected fatty acid including oleic acid and certain lipids and cyclodextrin. एक दो याद कर लोगे इसके अंदर से। ऑस्मोलरिटी एडजस्टमेंट एजेंट, क्योंकि डायरेक्ट सेल से टच हो रहा है और ऑस्मोल, अगर ऑस्मोलरिटी बैलेंस नहीं होगी, ठीक है, मान लो ये ज्यादा कंसंट्रेटेड हो गया सॉल्यूशन, तो सेल के अंदर का सारा लिक्विड निकल के बाहर आ जाएगा और दिक्कत हो जाएगी हमको। या ये लेस ऑस्मोटिक है यानी कि कंसंट्रेशन कम है, तो इसका सारा कंटेंट सेल के अंदर चला जाएगा, सेल मेरा फूल जाएगा, है ना। और आइसोटोनिक हाइपरटोनिक पड़ा हुआ है ना, तो हम लोग जो भी हमारी बॉडी के अंदर चीज जाती है वो कैसी होनी चाहिए, आइसोटोनिक होनी चाहिए अगर लिक्विड फॉर्म में है तो। To prepare isotonic solution, osmolarity adjustment agent मतलब हमको आइसोटोनिक सॉल्यूशन चाहिए विद नेजल सिक्रेशन, ठीक है ना। जो भी हमारा नाक का सिक्रेशन है उसके साथ इसको कैसा होना है, आइसोटोनिक। जो भी नाक हमारा निकाल रहा है उसके साथ आइसोटोनिक होना चाहिए, जिससे कि नाक के अंदर के सेल्स वगैरह डैमेज ना हो, ठीक है। हम लोग साल्ट का उसका इस्तेमाल करते हैं, एनएसीएल का। Studies have shows that hypotonic nasal spray formulation improve drug permeability through the nasal mucosa. Obviously बात, अगर हाइपोटोनिक होगा तो जल्दी जल्दी सेल के अंदर जाके घुस जाएगा, ठीक है। अब बहुत ज्यादा हाइपोटोनिक नहीं होना चाहिए। देखो ये क्या होती है, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, याद है ना, this is semi permeable membrane, ये ए और ये बी। अगर ये हाइपो है तो इसके अंदर का जितना भी सॉल्वेंट है फटाफट बी की तरफ भागेगा। पढ़ा होगा ये ऑस्मोलैरिटी, ऑस्मोसिस के अंदर चीजें जो हमने पढ़ रखी हैं। तो हाइपोटोनिक अगर होगा ये नेजल ड्रॉप, ठीक है ना, तो ये हमारे this is the Nose cell. तो जैसे ड्रॉप डाला, ड्रॉप के अंदर कंटेंट, ये जो सॉल्वेंट है फटाफट फटाफट कहाँ जाएगा, नोज के अंदर जाएगा। तो बहुत ज्यादा भी नहीं होना चाहिए कि पूरा एकदम घुस जाए और सेल फट जाए, ऐसा भी नहीं होना चाहिए, हल्का सा हाइपोटोनिक चलेगा। बफर होते हैं जिससे कि पीएच हमारा बैलेंस रहे, टू एडजस्ट पीएच 5.5 से 6.5। The average baseline human nasal pH is reported to be around 6.3। नाक की जो लगभग एक एवरेज अगर पीएच की बात करें तो 6.3 होती है। The pH inside the nasal cavity can influence the rate and extent of absorption of ionizable drug. जो नाक के अंदर का the pH inside the nasal cavity, जो नाक के अंदर का पीएच है, कैन इन्फ्लुएंस, प्रभावित कर सकता है द रेट एंड एक्सटेंट, किस दर से और किस हद तक एब्जॉर्प्शन होगा, ठीक है, किस रेट से, किस दर से और किस हद तक एब्जॉर्प्शन होगा आयनाइजेबल ड्रग का, इस चीज को पीएच अफेक्ट कर सकता है, ठीक है। The optimal range for pH of nasal formulation is suggested to be 5 to 6.5, यानी कि जो नेजल फॉर्मुलेशंस हैं हमारे पास, जो नेजल प्रिपरेशंस हैं, उनका पीएच जो सजेस्ट किया गया है, बताया गया है, सबसे अच्छा पीएच, अगर हम उसका पीएच 5 से 6.5 के बीच में रखेंगे तो बेस्ट माना जाता है। एग्जाम्पल सीट्रेट फॉस्फेट बफर हो गया, जिसके अंदर citric acid plus disodium phosphate होता है, ठीक है, एक एग्जाम्पल दे दिया इसका। एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, प्रिवेंट करते हैं दवा को, है ना, to prevent drug oxidation. Butylated hydroxy toluene. Solubilizing agent जो enhance the solubility of drug, simple simple है ये तो। Glycerol derivative, anti microbial preservatives होते हैं, बेंजलकोनियम क्लोराइड प्रिजर्व करके रखते हैं माइक्रोब से। ह्यूमेक्टेंट होते हैं जो मॉइस्चर को मेंटेन करेंगे, तो retain the moisture so that it minimizes irritation, है ना, जाके नाक में डालेंगे तो मॉइस्चर को बना के रखे जिससे कि एकदम से दवा सूख ना जाए और वहाँ जाके चिपकेगी तो इरिटेशन हो सकता है। एग्जाम्पल क्या है, ग्लिसरॉल, ठीक है। तो ये लगभग कॉमन कॉमन सी चीजें हैं। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ व्हीकल्स, व्हीकल्स मतलब जो हम लोग उसके अंदर, आ, एक तरह से व्हीकल मतलब एक्सिपिएंट्स या जो हम कह रहे हैं कि सॉल्वेंट, सॉल्वेंट जो इस्तेमाल कर रहे हैं जिसके अंदर हम लोग एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट को डिसॉल्व करेंगे, उस सॉल्वेंट की क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होनी चाहिए। उसकी रेंज जो होती है पीएच की 5.5 से 7.5 के बीच में होनी चाहिए। माइल्ड बफर कैपेसिटी, बहुत ज्यादा हैवी बफर नहीं होना चाहिए, आइसोटोनिक होना चाहिए सेल्स के साथ। Do not modify the normal mucus viscosity, जो हमारे नाक के अंदर के म्यूकस की विस्कोसिटी है, जो ऑलरेडी नेचुरल म्यूकस निकल रहा है, उसकी विस्कोसिटी गाढ़ेपन को मॉडिफाई ना करे, मतलब डिस्टर्ब ना करे। Compatible with normal ciliary motion, जो सीलिया के मोशंस हैं उसके साथ कॉम्पिटेबल हो, उसके साथ दोस्त बन के रहे, ठीक है। And ionic constituent of the nasal secretion, जो नाक अंदर से केमिकल्स निकाल रहा है, आयनिक कॉन्स्टिट्यूएंट है ना, कुछ ना कुछ निकाल ही रहा है, है ना, पोटेशियम सोडियम जो भी निकाल रहा है, उसके साथ इसको क्या होना है, कॉम्पिटेबल होना है। कॉम्पिटेबल विद एक्टिव इंग्रेडिएंट्स, है ना, यानी कि जो एक्टिव इंग्रेडिएंट्स हैं जो इस सॉल्वेंट के अंदर डाले जाएंगे उसके साथ क्या रहेगा, ये कॉम्पिटेबल होना चाहिए, स्टेबल होना चाहिए, जल्दी खराब ना हो, स्टेराइल होना चाहिए, किसी प्रकार का माइक्रोब्स नहीं होना चाहिए इसके अंदर, और प्रिजर्व्ड होना चाहिए। बेटा बेसिक बातें हैं जो मैं हमेशा बोलता हूं, सवाल कैसा भी आए कुछ सात आठ दस पॉइंट अपने मिला करके मैं, ठीक है ना, एक लेक्चर प्रिपेयर करूंगा यहां पर, जिसमें आप बेसिक बेसिक बातें वो सबके अंदर लिख करके आ सकते हैं, ठीक है। प्रिपरेशन की बात करें तो अगर हमें सोल्यूशन बनाना है, ठीक है, accurately weigh measure each of the ingredient, जो भी इंग्रेडिएंट, इंग्रेडिएंट उसके अंदर डाले जाएंगे उसको हम लोग एग्जैक्टली नाप लेंगे। Dissolve the ingredients in about three fourth of the quantity of water, तीन चौथाई पानी लेकर के उसके अंदर उसको डिसॉल्व कर लेंगे। पानी कौन सा होगा, वाटर फॉर इंजेक्शन जो होता है, यानी कि जो अपना वाटर लेते हैं ना इंजेक्शन को भरने के लिए, पाउडर, जो पाउडर वाला इंजेक्शन पानी मिलाते हैं उसको हम बोलते हैं water for injection. And mix well. तो सिंपल सी बात है, जो जो इंग्रेडिएंट लेना है मिलाना है उसको सही से मेजर करके तीन चौथाई पानी, जो टोटल पानी है तीन चौथाई ले लेंगे और उसके अंदर डिसॉल्व कर देंगे। Add sufficient water for injection to volume and mix well, ठीक है ना। अब बचे हुआ जो पानी है, जितना वॉल्यूम हमें करना उतना पानी और मिला देंगे। मान लो हजार एम एल तक बनाना तो हज-, तीन चौथाई लिया था, उसके बाद जितना बच रहा पानी हजार एम एल के लिए उतना मिला देंगे और फिर अच्छे से इसे हिला देंगे। डिट-, फिर पीएच, क्लैरिटी और अदर क्वालिटी कंट्रोल फैक्टर्स को हम लोग चेक कर लेंगे सैंपल सोल्यूशन लेकर के। Filter through a sterile 0.2 micrometer filter into a sterile nasal container. Filter through a sterile 0.2 micro एक फिल्टर पेपर आता है, ठीक है, स्टेराइल फिल्टर पेपर होता है, जिससे कि हम मान के चलते हैं कि जो माइक्रोब्स हैं उसके अंदर फिल्टर हो जाएंगे, वहां से फिल्टर करते हैं। फिर बाद में इनटू स्टेराइल नेजल कंटेनर, जो नेजल कंटेनर है वो भी स्टेराइल है, यानी कि किस प्रकार का माइक्रोब्स नहीं है, उसके अंदर उसको डाल देते हैं, पैक कर देंगे, लेबल कर देंगे। बेसिक बेसिक बातें हैं, स्टेप में याद कर लेंगे। सस्पेंशन करना है, इसका भी वही सेम तरीका है। Accurately measure each of the ingredient, जो भी इंग्रेडिएंट्स है सिंपल से। अब देखो सस्पेंशन सोल्यूशन ये हम लोग पहले बना चुके हैं ना, तो बेटा देखो सस्पेंशन सोल्यूशन बनाने का तरीका तो वही रहेगा, बात समझ में आ रही है, तरीका वही रहेगा, वो वाले तरीके भी लिख दोगे ना सस्पेंशन सोल्यूशन वाले, वो भी सही है, कोई दिक्कत नहीं उसमें, ठीक है ना। Accurately measure each of the ingredient, सारे इंग्रेडिएंट मेजर कर लेंगे, वही तीन चौथाई पानी लेकर के उसमें मिक्स करके हिला लेंगे। Add sufficient water for injection to volume and mix well, ठीक है ना। Add sufficient water for injection to volume, to volume का मतलब क्या है, हमने बीकर लिया था, यहां तक हमें बनाना था, तीन चौथा ये रहा मेरा, फिर उसके अंदर उतना पानी डालेंगे कि यहां तक पानी आ जाए, यही हो गया इसका मतलब add sufficient water for injection to volume, जितना वॉल्यूम चाहते हैं वहां तक उसको मिला करके, मतलब पानी डाल करके अच्छे से हिला देंगे। डिटरमाइन फिर pH, other quality control factor from sample of the suspension. अब यहां पर जो इंग्रेडिएंट्स हमने डाले हैं वो कैसा होगा, इनसॉल्युबल होगा, तो वो सस्पेंशन की तरह हमें दिखाई पड़ेगा। Packaging suitable container for autoclaving, यहां पर हम लोग क्या करते हैं, ऑटोक्लेव करते हैं स्टेराइल करने के लिए, और ऑटोक्लेव कूल एंड लेबल, ठीक है ना।
हम packaging suitable container for autoclaving, जो पैकेजिंग होती है सुटेबल कंटेनर की उसको ऑटोक्लेविंग करते हैं, फिर ऑटोक्लेव कर देंगे, ठंडा करेंगे और फिर ऑटोक्लेविंग में हीट करते हैं, ठीक है ना, हाई टेम्परेचर पर, और फिर बाद में क्या लगा देंगे, लेबल लगा देंगे। एग्जाम्पल की बात करें, जैसे एफेड्रिन है तो इसके अंदर क्या है, एफेड्रिन 0.5 ग्राम, ठीक है, क्लोरोब्यूटॉल 0.5 ग्राम, सोडियम क्लोराइड 0.5 ग्राम, ये तीनों हमने वेट कर लिए। अब क्या है हमारे पास, हजार एम एल बना रहे हैं हम लोग, यानी कि एक लीटर बना रहे हैं, तो इसका तीन चौथाई कितना हो जाएगा, 750 एम एल, कितना हो जाएगा, 750 एम एल के अंदर ये तीनों लेकर के डिजोल्व करवा देंगे। जब अच्छे से मिल जाएगा तो मान लो इतना कितना हो रहा था, 750 हो रहा था, और यहाँ तक कितना हो रहा है, हजार एम एल हो रहा है, तो पानी डालेंगे कहाँ तक, यहाँ तक लेवल कर लेंगे, फिर खूब अच्छे से हिलाएंगे, फिर तीस तीस एम एल के पैकेजिंग कंटेनर में कन्वर्ट करके सप्लाई कर देंगे, हो गया, ठीक है। फिर डायरेक्शन दे दिया है, place 2 to 3 drops in each nostril as directed. हर एक नॉस्ट्रिल में, जो नॉस्ट्रिल होती है ना, नाक की नथुनी है, हर एक नॉस्ट्रिल के अंदर 2 से 3 ड्रॉप डालने हैं जैसा कि कहा गया है। क्लियर है बातें? Now packaging container, packaging container कैसे होते हैं ये भी देख लें फटाफट। Usually containing 15 to 30 M L product, है ना, 15 एम एल या 30 एम एल की सीसी होती है, छोटी सी, सबने देखी है, देखो इस टाइप से, है ना, 30 एम एल या 15 एम एल की सीसी होती है। Okay, for systemic therapeutic drug it is necessary to calibrate a dropper और spray container to deliver a consistent, CO होना चाहिए, कंसिस्टेंट एंड यूनिफॉर्म डोज। कह रहा है कि अगर सिस्टेमिक थेरेपेटिक ड्रग है, सिस्टेमिक मतलब अगर उसकी सप्लाई ब्लड में होनी है, ठीक है, नाक में डालेंगे और वहां से ब्लड में जाएगा, इट इज नेसेसरी, ये जरूरी है, to calibrate a dropper, dropper को कैलिब्रेट करें। ड्रॉपर अगर हम उसमें एक बूंद डाल रहे हैं तो उसका मतलब एक एम एल ही हो, ये नहीं कि एक बूंद डाल रहे तो ढाई एम एल का हो रहा है, वो कैलिब्रेट कर लें। डॉक्टर बोलेगा ना कि अच्छा दो दो एम एल डालना है, मतलब दो दो बूंद डालनी है, ठीक है ना, बात समझ में आ रही है? ओके, और spray container to deliver है कंसिस्टेंट, एक समान और यूनिफॉर्म डोज जाए। नेजल ड्रॉप की बात करें तो जो ड्रॉप होते हैं वो amber colour ribbed, amber colour होता है, इसके ऊपर यहाँ पर चूड़ियां होती हैं, इसको रिब्ड बोला गया है। हेक्सागोनल ग्लास होता है, ठीक है ना। बोतल fitted with rubber teat and dropper, ऊपर रबर की टीट होती है और इसके नीचे ड्रॉपर होता है, देखा ये प्लास्टिक का इसके नीचे लगा होता है, इसके नीचे, है ना। अब प्लास्टिक इसकी बोतल फिटेड विद प्लास्टिक कैप, या फिर नेजल ड्रॉप में एक और हो सकता है, इस, इस टाइप से हो सकता है। स्क्वीज बोतल, इसको हम लोग क्या करते हैं, बोतल fitted with plastic cap, इसके ऊपर प्लास्टिक कैप रहती है, इनकॉर्पोरेटिंग अ ड्रॉपर डिवाइस। अब इसको खोलते हैं हम लोग, ऐसे दबाते हैं तो इसके अंदर से ड्रॉप बाय ड्रॉप करके चीजें निकलती हैं, ठीक है ना। दोनों टाइप के कंटेनर हमने देखे हुए हैं, इस्तेमाल किए हुए हैं। नेजल स्प्रे की बात करें, pressurise container with metered dose, इसके अंदर प्रेशर से हम लोग भर देते हैं, फिर ऐसे एक बार दबाएंगे ना इस तरीके से, तो एक बार में उतनी डोज निकलती है जितनी की सेट होती है। तो नेजल स्प्रे में क्या रहेगा, pressurise container with meter dose aerosol system which deliver a fine spray when squeeze. जब उसे स्क्वीज करेंगे या फिर इसके ऐसे करके दबाएंगे तो मीटर डोज आगे लगा होता है, तो उतनी ही दवा निकलती है जितने की एक बार के प्रेस करने में, पूरा प्रेस करना होता है कि वो जितना एक एम एल दो एम एल जितना सेट होता है उतनी निकलती है, उससे ज्यादा नहीं निकलेगी। Plain plastic bottle with pump spray, या फिर हम लोग प्लेन प्लास्टिक बोतल का इस्तेमाल करते हैं और आगे क्या लगा होता है, पंप स्प्रे लगा होता है, ठीक है ना। ये आगे देखो मीटर डोज पूरा सेट हो रखा है, इस तरह की शीशियां आती हैं, ठीक है। तो हो सकता है इस टाइप की शीशी हो या केवल प्लास्टिक डोज होती है, इसके आगे भी क्या लगा हुआ है, पंप स्प्रे लगा हुआ है। एक बार में करेंगे तो उतना ही डोज आएगा जितना कि आना चाहिए। क्लियर है। Label should bear the following information, इसका जो लेबल होता है उसमें क्या क्या होना चाहिए, name of the drug obviously बात है, amount of the drug substance per container and concentration of drug substance in the formulation, ये तुम सब में लिख सकते हो। लेबल की जो इंफॉर्मेशन है, पीछे जितनी भी चीजें हमने पढ़ी हैं लेबल में सारी चीजें होती हैं। Name of the drug of product होता है, amount of the drug substance per container, container की जगह यहाँ पे स्ट्रिप कर देना अगर टैबलेट कैप्सूल होगा, ठीक है ना। तो amount of drug substance per container, एक कंटेनर में टोटल ड्रग सब्सटेंस कितना है, and concentration of drug substance in the formulation, और कंसेंट्रेशन ऑफ ड्रग सब्सटेंस क्या है फॉर्मुलेशन में, net content fill weight, net content कितना है उसके अंदर, ठीक है ना, बिना सीसी का। Usual dose instruction of use, dose कितनी लेनी है, इसको यूज कैसे करना है, क्या क्या एक्सिपिएंट है उसके अंदर, रिकमेंडेड स्टोरेज कंडीशन, किस कंडीशन में स्टोर करना है, including any warning statement regarding temperature and light exposure. Storage condition रहती है, साथ साथ में कोई अगर स्टेटमेंट देनी है, वार्निंग देनी है लाइट या टेम्परेचर को लेकर के, तो वो लिखी रहेगी। लॉट नंबर रहता है, एक्सपायरी डेट रहती है, तो ये तो सब में लिख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। स्टोरेज कंडीशन सब इसमें तो कोई नहीं, कुछ पढ़ते आ रहे हैं ना हम लोग, ये तो अच्छे से माहिर हो गए होंगे। Should be stored at either room temperature और refrigerated temperature, should not be freeze, है ना। Store in cool and dry place, protect from direct sunlight and heat, should not be frozen, यानी कि इसे बर्फ की तरह जमाना नहीं है। Shelf life, discard container 4 week after opening, अगर खोल लिया है नाक में डालने वाला तो 4 वीक यानी कि 1 महीने बाद उसे फिर आप फेंक दें, उसका आप इस्तेमाल ना करें। क्लियर है बातें? तो ये था हमारा नेजल स्प्रे और ये लेक्चर यहाँ पे हमारा खत्म हो जाता है। तो बेसिक था, चीजें सारी वही है, थोड़ा सा दिमाग में रख लेंगे कि कौन कौन से पॉइंट देने हैं। अंदर के पॉइंट ऑलमोस्ट अब धीरे धीरे याद होने लगे होंगे, पीछे इतना पढ़ते चले आ रहे हो डोजेस फॉर्म में, तो पॉइंट लगभग सारे याद हो रहे होंगे, लेकिन बस ये ध्यान रखना किसमें क्या देना है, ठीक है ना। क्लियर है बातें? पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में नीचे दिया हुआ है, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है। ये मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है तो बहुत अच्छा लगता है, बहुत से बच्चे कॉल करते हैं और अपनी अपनी समस्याओं का मुझसे समाधान लेते हैं, बहुत अच्छा लगता है। मैं बहुतों की हेल्प कर पाया हूँ। अगर आपको भी कोई प्रॉब्लम है तो आप कॉल कर सकते हैं, बिल्कुल भी हिचकिचाने की जरूरत नहीं है।
बाद बाकी अपना ऐप है, ये मस्त वर्क कर रहा है, ठीक है। जिनको लगता है कि हमें लाइव क्लास भी चाहिए, हमें वन थ्री फाइव मार्क्स के क्वेश्चन भी चाहिए, हमें एमसीक्यू की प्रैक्टिस भी करनी है, हमें सारी चीज़ें करनी है, हमें ये भी करना है, ठीक है, तो वो बिल्कुल ऐप से जुड़े हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा फीस नहीं है, पूरे साल के लिए मात्र ग्यारह सौ रुपये है। और जिन लोगों को लगता है कि नहीं हमारा लेक्चर और नोट से काम हो जाएगा, वो लोग यूट्यूब से अपना जुड़े रहें, पढ़ते रहें और रिवाइज करते रहें। ओके, ऑल द बेस्ट।